खबर है रगवर की बनाई अस्थान्य नीती बदलेगी हेमन सरकार तीन मंत्रियों की कमेटी बनेगी थर्ड और फोर्थ ग्रेट की नोकरियों में होगा फायदा दोस्तो रगवर दा सरकार की बनाई गई अस्थान्य नीती में बदलाओ होगा मुख्यमंत्री हेमत सोरेन की कैबिनेट ने मंगलवार को बैठक कर इसमें बदलाव करने का निरने लिया अस्थानियता को परिभासित करने के लिए मंत्रियों की तीन सदसिये कैबिनेट सब कमेटी बनेगी मंत्रियों के नाम तैग करने के लिए मुख्यों मंत्री को अधिकरीद किया गया नाम पर मुहर लगते ही सब कमेटी के सदस्य अस्थानिय नीती की परिभासा के लिए काम शुरू कर देंगे मालुमों की राज में लागू अस्थानिय नीती रगुवर दास सरकार ने 18 अपरेल 2016 को लागू की थी इसमें 1985 से राज में रहने वालों को अस्थानिय माना गया है इसमें 3rd grade, 4th grade की नौकरियों में पराथ मिक्ता और कई अस्थानों उनके लिए पूरी तरह से रिजवर रखने की बात थी दो मार्च को राज सरकारें बिधान सभा में बिधायक बिनोत सींग के एक सवाल के जवाम में कहा था कि अस्थाने नीती में ससुधार का कोई अचित्य नहीं है उलेखनी है कि जामुमों ने अपने चुनाव घुसना पत्र में कहा था कि जहां तक आउशकता होगी बरतमान अस्थाने नीती में बदलाव किया जाएगा जनता की भावना की अनुरूप नई अस्थानिये नीती बनेगी जामूमो कोंग्रेस और राज़त गटबंदन सरकार बनने के बाद जामूमो सुप्रीमो शीबू सोरेन ने 15 जनवरी को कहा था कि अस्थानिये नीती के लिए कट ओफ डेट 1932 किया जाना चाहिए खबर है रगवर सरकार ने जिस कमपनी को दिया काम उसकी होगी जाच दोस्तो जारखन विदान सभा की बजट सत्र में बुदवार को करवाही के दोरान एक बार फिर भाज़पा सदस्यों ने हंगामा किया और वेल में आकर नारे बाजी की इस बीच स्फिकर रविंद्र नात महतों ने भाज़पा विधायक और पूरुक्रिसी मंत्री रणधीर सिंको आसन का सम्मान करने की कड़ी नसिहत दी पूरु मंत्री और निर्दली विधायक सर्यूराय के पत्थ निर्मान विभाग में घोटाले से जुड़े एक सवाल पर सरकार की और से बिधानसभा समीती के द्वारा मामले की जाच कराने की घोसना की है सर्यू राय के सवाल पर लंबी बहस के बाद परभारी मंत्री बादल ने जबाब दिया कहा कि अग्रवाल ग्लोबल इंप्राटेक प्राइबेट लिमिटेट कमपनी रायपूर की बिधन सभा की समेती जाच करेगी विधायक बिनोत कुमार सिंग ने कटोती प्रस्ताव पेश करते हुए डॉक्टर की संख्या बढ़ाने की मांगी खबर है सेना भरती के लिए ऑनलाइन रेजट्रेशन 20 मार्च तक जल्दी करें दोस्तो जारखन के सभी 24 चीलों को युवाओं को थल सेना में भरती के लिए सुनहरा मौका है सेना भरती का रेल राची ने 5-18 अप्रेल 2020 तक भरती रेली का आयोजन किया है भरती रेली मौराबादी के ग्राउंड में होगी इसमें भाग लेने के लिए ऑनलाइन रेजट्रेशन 20 मार्च तक इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर जा करना होगा अभियार्थियों के लिए आधार कार्ड अनिवारे होगा भरती रेले में भाग लेने के लिए योगी अभ्यार्थियों को ओनलाइन रेश्ट्रेशन कराना अनिवारी है इसके लिए www.joinindianarmy.nic.in पर लोग इन करें आईडी पासवर्ड और प्रोफाइल बनाएं इसके बाद रेश्ट्रेशन करें रेली में भाग लेने के लिए एड्मीट कार्ड अभ्यार्थी के रेश्ट्रेट इमेल पर 21 माच से 4 अपरेल के बीच भेजा जाएगा अभ्यार्थी को एड्मीट कार्ड पर दी गई तिथी के अनुसार रेली में भाग लेना है एड्मीट कार्ड लेजर प्रिंटर से ही प्रिंट कराए खबर है पुर्व सीम रगुवरदास के मामले में जहांच के लिए बनी कमेटी सर्यू ने कहा तीन लोगों का नेटवर्क करता था काम दोस्तो निर्दली विधायक सर्यू राय ने विधान सभा में बजट सत्र के दोरान एक सवाल पुछा सवाल कमपनी ग्लोबल इन्फराटेक प्राइवेट लिमिटेट से जुड़ा था इस सवाल में नाम आया पूरो मुख्यमंत्री रगुवरदास का बादल पत्रे लेख ने सवाल का जवाब देते हुए कहा सभी सदेश्यों की राय है कि मामले की जाच हो इसलिए मामले की जाच के लिए विधान सभा की एक समेती गठित की जाएगी विधायक परदीप यादों ने सवाल का जीकर करते हुए विधान सभा में कहा इंफ्राटेक प्राइबेट लिमिटेट कमपनी को दिया था जबकि इस कमपनी को 13 जनवरी 2017 को इंडियन कमपनी रेइस्ट्रेशन एक्ट के तहत इस कमपनी को पंजग्रीत होने का कारे अनुभाव ही नहीं है खबर है हेमन सोरेन के राज में आदिवासी सुरक्षित नहीं भाजपा अध्यक्ष दीपक परकाश का आरोप दोस्तों जारखन में भारती जन्त पार्टी के परदेश अध्यक्ष दीपक परकाश ने हेमन सोरेन की सरकार पर गंभीर आरोप लगाए भाजपा के परदेश अध्यक्ष दीपक परकाश ने कहा कि हेमन सोरेन की सरकार में राज़े के आदिवासी सुरक्षित नहीं है शीरी परकाष ने कहा कि राज्ये की हैमं सोरेन सरकार आदिवासियों पर हो रहे हमलों पर मौन है और इन हमलों के दोश्यों को बचाने में लगी हुई है उन्होंने आरोप लगाया कि सोमवार को धार्मी कारिकरम के दोरान दुसरे संपरदाई के लोगों ने अकारण हमला कर महिलाओं समेत लगभग दरजन भर लोगों को गंभी रूप से घायल कर दिया था दिपक परकास ने इस घटना में घायल होए लोगों से मंगलवार को मुलाकात की और उसके बाद संबादाताओं से बातचीत करते हुँ उन्होंने आरोप लगाया ये आदिवासी हित की बात करने वाले मुख्यमंत्री हेमंद सोरेन की राज में राज्य की राध्यनी में भी आदिवासी सुरक्षीत नहीं है सिरी प्रकास ने कहा आदिवासियों के हितेसी बनने वाले हेमन सोरेंड की सरकार के कारेकाल की शुरुवात ही आदिवासियों की निश्चन्स हत्या से हुई इस सरकार में लोगों का सुक्चैन चीन गया है उन्होंने कहा कि पीडित परिवार का सही एफायार भी दर्ज नहीं किया गया है पुलिस ने न तो पीडितों का बयान लिया नहीं घैलों की रिपोट बनवाई